Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इंप्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है My village के ऊपर, और इसमें जितने भी सेंटेंस हम देखने वाले हैं मोस्टली वो हमको प्रेजेंट टेंस के देखने को मिलेंगे, और हैज़ और हैव का यूज़ इसमें बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा, और कुछ सेंटेंस हम पैसिव वॉइस के भी देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। My village exist in a low lying area that has a warm summer and a chilly winter. मेरा गांव, My village यानी कि मेरा गांव, एग्जिस्ट मौजूद है या वो है, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। In a low lying area, in a low lying area यानी कि निचले क्षेत्र में, तो मेरा गांव जो है वो निचले क्षेत्र में मौजूद है। That has a warm summer and a chilly winter. That जिसमें हैज़ अ वार्म समर, जिसमें गर्म गर्मियां हैं, एंड चिली विंटर, चिली यानी कि बहुत ठंडी, हम कहते हैं चिली मतलब बहुत ठंडा, जब होता है चिली विंटर्स यानी कि बहुत ज़्यादा ठंड वाली सर्दियां हैं। तो मेरा गांव जो है वो निचले क्षेत्र में मौजूद है जिसमें गर्म गर्मियां और बहुत ठंडी या ठंडी सर्दियां हैं। इस तरीके से आप इसको सिंपली बोल सकते हैं। मोस्टली ज़्यादातर I visit my village in summers because of the holidays. Mostly ज़्यादातर I visit, मैं दौरा करता हूँ या मैं जाता हूँ या मैं देखने जाता हूँ। विजिट का मतलब हम बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो I visit, मैं अपने गांव जाता हूँ, My village मैं अपने गांव जाता हूँ, इन समर्स ज़्यादातर मैं गर्मियों में मेरे गांव जाता हूँ। बिकॉज ऑफ, बिकॉज ऑफ का मतलब होता है के कारण, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि, बट बिकॉज के साथ में जब ऑफ आपको लगा हुआ मिलेगा तो हमेशा उसका मीनिंग होता है के कारण। बिकॉज ऑफ द हॉलीडेज, छुट्टियों के कारण मैं ज़्यादातर सर-, गर्मियों में अपने गांव जाता हूँ या जाती हूँ। ऑल्दो हालांकि the village is far cooler than the city. Although हालांकि द विलेज जो गांव है इज फार कूलर, वो अधिक ठंडा है देन द सिटी, सिटी यानी कि शहर से वो अधिक ठंडा है। यहाँ पे देन का मतलब क्या हुआ, से, किससे, क्योंकि दो चीज़ों में कंपैरिजन कर रहे हैं, तो far cooler than the city, जो गांव है वो शहर से अधिक ठंडा होता है ड्यूरिंग द समर्स, समर्स के दौरान, ड्यूरिंग यानी कि दौरान, द समर्स यानी कि गर्मियों के दौरान गांव जो है वो शहर से अधिक ठंडा होता है। Also you do not need air conditioner, also साथ ही यू डू नॉट नीड, आपको ज़रूरत नहीं होती है एयर कंडीशनर्स की इन अ विलेज, आपको गांव में एयर कंडीशनर की ज़रूरत नहीं होती। एयर, एयर कंडीशनर मतलब क्या होता है, एसी, जिसको हम लोग मोस्टली शहर में चलाते हैं। तो गांव में ज़्यादातर आपको एयर कंडीशनर की ज़रूरत नहीं होती है। बिकॉज ऑफ, सेम यहाँ पे आ गया, बिकॉज ऑफ द ब्रीज, जो मंद मंद हवा होती है उसके कारण आपको गांव में एयर कंडीशनर की आवश्यकता नहीं होती या ज़रूरत नहीं होती। इन अ विलेज, एक गाँव में, You see greenery, आप ग्रीनरी यानी कि हरियाली देखते हैं, सी मीन्स देखना, आप हरियाली देखते हैं। एंड और almost every household has a minimum of one tree in their courtyards. Almost लगभग एवरी हाउस होल्ड यानी कि हर एक गृहस्थी के पास, गाँव में हर एक गृहस्थी के पास has a minimum of one tree, minimum यानी कि कम से कम, ऑफ वन ट्री एक पेड़ उनके घर के अंदर, उनके देयर कोर्टयार्ड यानी कि उनके आँगन के अंदर कम से कम एक पेड़ ज़रूर होता है। कि हर गाँव का जो हर एक गृहस्थी होती है, हर एक व्यक्ति का जो घर होता है, उसके अंदर आपको कम से कम एक पेड़ के आ, एक आँगन के अंदर एक पेड़ ज़रूर होता है। मोर ओवर इसके अलावा या इसके बावजूद, बहुत सारी वीडियोस में आपको मोर ओवर का मीनिंग मैं बता चुकी हूँ ऑलरेडी, अब तो आपको याद हो ही गया होगा। तो मोर ओवर इसके अलावा या इसके बावजूद, summer is a season of harvest. Summer यानी कि गर्मियों का जो सीजन है, गर्मियों का जो मौसम है, ऑफ हार्वेस्ट यानी कि वो कटाई का मौसम होता है, उस टाइम कटाई होती है। I have seen, I have rarely seen, I have मैंने किया है क्या, रेयरली मैंने शायद ही कभी एनी क्रॉप्स, मैंने शायद ही कभी किसी फसल को या किसी अनाज को देखा हो, क्योंकि तब तक वो कट जाती है। जब हमारी विंटर्स वेकेशंस होती हैं, वो सॉरी समर वेकेशंस होती है, तब तक वो कट जाती है। बिसाइड्स इसके बावजूद या इसके अलावा, earlier there was to be more कच्चा हाउस। देयर वाज अर्लियर यानी कि पहले, इसके अलावा पहले जो है देयर वाज टू बी ऐसा होता था, क्या होता था, मोर कच्चा हाउस। वहाँ पर जो है गाँव में पहले बहुत कच्चे हाउस होते थे, कच्चे घर होते थे, जो किससे बनते थे, houses made of mud and bricks. वो किससे बने हुए होते थे, वो मेड बने होते थे, मेड यानी कि बनते थे। क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे मेड का यूज हुआ है, मेक का यूज हुआ है, मेक की ही सेकंड फॉर्म है, इसको हम पास्ट टेंस में यूज करते हैं। तो वो ज़्यादातर बनी होती थी मेड या मड यानी कि मिट्टी से एंड ब्रिक्स और ईंट से, वो ज़्यादातर मिट्टी और ईंट से बने होते थे। बट लेकिन नाउ द हाउसेस, बट लेकिन अब जो सिनेरियो है, sorry now the scenario has change. Scenario यानी कि परिदृश्य जो है, वहाँ की जो स्थिति है, हम ये भी बोल सकते हैं हैज चेंज, वो जो है बदल गई है। अब ये क्या है हमारा, ये हमारा प्रेजेंट का ही पैसिव सेंटेंस है, क्योंकि यहाँ पे हैज़ के साथ में आपको थर्ड फॉर्म का यूज देखने को मिल रहा है। तो अब जो सिनेरियो है, जो वहाँ का जो परिदृश्य जो है वो बदल चुका है या बदल गया है। एंड और द नंबर ऑफ पक्का हाउस, जो नंबर है, संख्या है पक्के हाउस की, मेड अप ऑफ कॉन्क्रीट, जो कॉन्क्रीट से और अदर सामग्री जो होती हैं, अदर जो मटेरियल्स होते हैं उनसे बने हुए होते हैं, हैज़ इंक्रीज्ड। हैज़ इंक्रीज्ड यानी कि वो अब उनकी संख्या जो है अब वो बढ़ गई है। तो पहले जो है घर हमको कैसे देखने को मिलते थे कि वो मिट्टी से और ईंट से बने हुए होते थे, पर अब जो है परिदृश्य वो बदल चुका है और अब हमें गाँव में जो है कंक्रीट और अलग सामग्री से बने हुए घर देखने को ज़्यादातर मिलते हैं, या उनकी संख्या जो है वो बढ़ गई है, ऐसे हम बोलेंगे इसको। ऑल्सो साथ ही The people of the village are friendlier than the people of cities. Also साथ ही पीपल ऑफ द village, गांव के जो लोग हैं, आर फ्रेंडलियर, वो ज़्यादा मित्रतापूर्ण होते हैं than the people of the cities, वो शहर के लोगों की तुलना में, ऐसा भी हम बोल सकते हैं शहर के लोगों से अधिक वो ज़्यादा मित्रतापूर्वक होते हैं गांव के लोग। इन एडिशनल, इसमें जोड़ते हुए या इसमें शामिल करते हुए, एडिशनल मतलब क्या होता है, नॉर्मली हमको पता है ऐड करना यानी कि जोड़ना, इसमें जोड़ते हुए the thing that I like the most about My village is fresh and revitalising air. जो मुझे अपने गांव के बारे में सबसे अच्छी चीज़ पसंद है वो क्या है, वहाँ की ताज़ी और ताजगी भरी हवा, जिसमें दैट फीलिंग ऑफ रिफ्रेशमेंट, जिसमें आप फीलिंग यानी कि एहसास करते हैं, फील मतलब एहसास करना, फीलिंग यानी कि एहसास करते रहते हैं ऑफ रिफ्रेशमेंट, जिसमें आप ताजगी का एहसास करते रहते हैं। इवन यहाँ तक कि if I have slept for four to five hours, जिसमें कि चाहे मैं चार से पाँच घंटे सो जाऊँ उसके बाद भी मैं वहाँ पर ताजगी का एहसास करता रहता हूँ, इस तरीके से यहाँ पर बोला गया है। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, सबसे महत्वपूर्ण या सबसे ज़रूरी, एट नाइट, रात में, I have सी, मैं देखता हूँ, एंड काउंट, और गिनता हूँ, काउंट करना यानी कि काउंट करना यानी कि गिनना, स्टार्स, मैं देखता हूँ और गिनता हूँ स्टार्स को यानी कि तारों को, which I can not do in the city, which जो कि या जिसे या जिसको, I can not यानी कि मैं नहीं कर सकता, do means करना होता है, कैन नॉट यानी नहीं सकता, जिसे मैं नहीं कर सकता, इन द सिटी, जिसे मैं शहर में नहीं कर सकता। I hope बहुत ही सिंपल सा टॉपिक था, बट हमारे एग्जाम्स में बहुत बार ये टॉपिक्स एज अ पैराग्राफ और ऐसे लिखने के लिए आते हैं, तो आपके लिए काम कर रहा होगा। कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बना करके लिखना है। फर्स्ट वर्ड है ब्रीज, यानी कि मंद मंद सी हवा, कहते हैं हल्की हल्की सी, अ, हवा चल रही है, वही वाली। रेयरली, शायद ही कभी, जब कहते हैं ना कि शायद ही मैंने कभी ये काम किया हो, मतलब हो चांसेस हैं वहाँ पर, पर बहुत कम चांसेस हैं, तो हम बोलते हैं रेयरली वो चीज़ मैंने करी है। एंड थर्ड वर्ड है रिफ्रेशमेंट यानी कि ताजगी। इन तीनों से आपको सेंटेंस बनाना है एंड कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज के थ्री वर्ड हैं डिक्टेशन के, रिविटलाइजिंग, रिविटलाइजिंग, सेकेंड वर्ड है सिनेरियो एंड थर्ड वर्ड है courtyards. Revitalising, scenario and courtyards. ये वीडियो कैसी लगी आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।